शुरू करने से पहले सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे विए पी नेट्वर्क्स चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दोस्तों हम सब जानते हैं कि भवद गीता पढ़ना हमारे विए कितना अच्छा होता है और कितना जरूर है लेकिन हम फिर भी नहीं पढ़ पाते हैं क्यों क्योंकि ये बहुत लंबी होती है और इसकी शुद्य संस्कृत भाशा तो फिर इस प्राचिन ग्यान को हम अपनी डे को जवाब है टौकिंग भगवत की आँकृत अगवाब का शमय मध कर गया और बहुत लुरी ऑगवत को वह प्रेसेंट किया गया यह थैद प्रेक्टीकल तो है ही और साथ लूर्त इंटरस्टिंग भी है चलिए मैं आप बताती हूं कैसे कि काट में कितनी सुन्दर है इसका पित्राइजेशन भी कितना प्यारा और कितना अलग है वर्ल्ड में एहली बार ऐसा हुआ है भगवत गीता को 11 लैंग्विजेज में ट्रांसलेट किया गया है अब मैं आपको इसका असली मैजिक दिखाते हूँ यह है इसका मैजिक विज्डम फ्लू यह मल्टी संसरी टेकनलोजी से बना हुआ है और इसकी सबसे अची खासित यह है कि मैं इसे जिस भी लाइन या जिस भी भाशा की श्लोक पे रखते हूँ यह उसी भाशा में आपको बोल कर तुनाएगा तो देखा जाएगा सबसे पहले इसमें बताने उपर यहां सामी से स्टाट भी कर सकते हैं और यहां समी से स्टॉप भी कर सकते हैं और अगर आप पॉस करना चाहते हो तो सेम बटन से आप पॉस भी कर सकते हो वॉल्यूम को बढ़ाना हो या वॉल्यूम को कम करना आप भो भी कर सकते हो और सबसे अच्छी चीज आप इसमें अपनी खुद की आवाज रिकॉर्ड करके भी सुन सकते हैं तो चलके स्टार्ट करते हैं वह कहते हैं ना कि भगवत गीता की शुरुआत गणिश आर्थी से करने चाहिए तो यह देखें इसमें तो भजन भी है तो चलिए भजन भी सुनता है और इसमें मेडिटेशन भी दिया हुए अगर आप मेंसे कोई मेडिटेशन करना चाहता है तो वो इस विजडम फ्लूट के थुरूँ मेडिटेशन भी कर सकता है देखें कैसे अब मैं आती हूं इसके में पार्ट पर इसकी चैंटिंग पर पहला शंग बना है अगर मैं इस फ्लूट को पहले शंग पर रखते हूं तो यह पूरा चैप्टर आपको चैंट करके सुनाएगा और यहाँ चाहाँ दो शंग बने अगर मैं यह फ्लूट इस पर रखूंगी तो यह आपको पूरे चैप्टर के साथ उसकी एक्स्प्लेनेशन भी देगा और अगर मैं इस थर्ड पोशन चाहिए मोरपंग बना हुआ है अगर मैं इस फ्लूट को वहां रोखंगी तो यह आपको एक्स्प्लेनेशन देगा ऐसे एक्स्प्लेनेशन जिसके प्रसांगेक्ता आज भी उतनी ही है जितनी उस वक्त है कुरुपशेत्र के भूमी दयार थी अब तक के सबसे बड़े धर्मयुद को चर्प देने के लिए और यह लास्ट वाल उप्शन अगर मैं इस पर रखती हूं तो यह आपको गाह कर स मैं वहाँ पर भी इस पूट कर रखती हूं तो वो जो मुवमेंट है यह आपको उसके बारे में भी बताएगा चलिए तब पर्टिकुलर श्लोक को कैसे सुन सकते हैं अलग-अलग भाशाओं में वो देखते हैं संस्कृत आप इसमें वर्ड बाइवर्ड मीनिंग भी समझ सकते हैं जैसे अगर आप संस्कृत पर टच करेंगे तो यह उस लैंग्विज में आपको प्रोनाउंस करके बताएगा और अगर आप दुबारा इसे टच करेंगे तो यह आपको उसका मतलब संचाएगा अब हम इसे हिंदी में सुनते हैं और ऐसे हम इसे इंग्लिश में भी सुन सकते हैं हमें इस बुक में अबब तक सिर्फ तीन भाषा है दिख रही है लेकिन इस बॉक में एक बुक माइघ दिया हुगा है और इस बुक माइघ में कई सारी भाषा है इस फ्लूट के थू आप इन अनेक भाषाओं को भी सुन सकते हो और देशी तो देशी, आप इस भगवत गीता को विदेशी भाषाओं में भी सुन सकते हो, जैसे इस बुक का एक इंटरेस्टिंग पार्ट और भी है, वक मार्क के माधियम से किसी को ज्याधा जल्दी सुनना है, तो वो स्पीड बढ़ा सकता है, और किसी को आराम से सुनना थो। वो नॉर्मल स्पीड में भी सुन सकता है, अगर आप इस की चैंटिंग सीखना चाहते हो, त तो इसमें एक recording का option है, तो आप इसका recorder on करके, अपनी आवाज record करके, आप उसे compare कर सकते हो, और साथ में आप सीख भी सकते हैं, इस भगवत गीता में जरूरी है कि आप शुरू से पढ़े इसे, आप कहीं भी कुछ भी किसी भी श्लोक पर इस fruit को रखकर सुन सकते हैं जो लोग देख नहीं सकते, वो इसमें दी हुई इस ब्रेन लिपी के माधियम से भी इस भगवत गीता को सुन सकते हैं, देखे, भगवत गीता हमें अंदर से प्यॉर्टी देती है, और साथ-साथ मजबूत भी बनाती है, और ये भगवत गीता, आज के युक्य हिसाब से ही बनाई गई है, ये भगवत गीता हम सब के घर में होना बहुत ज़रूरी है, मेरी घर में तो है, आपके घर में भी होना चाहिए आपके लगवत जब एंके लाइए